इस पार्ट की शुरुआत भी वहीं से होती है जहाँ पे हम लोग बाकी सभी डिसाइपल्स को अपनी फ्लेम को रिफाइन करते हुए देख पा रहे होते हैं, जहाँ पर बेटियान अपने सभी के सभी फ्लेम्स को लगभग रिफाइन कर चुका होता है, जिसे देखकर वहाँ पे जितने भी मास्टर होते हैं वो उसकी तारीफ़ कर रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि जुआनसेन पवेलियन के जितने भी लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा जीनियस हैं, जो कि उन्होंने बेटियान्यू जैसे डिसाइपल्स को तैयार किया है। और यहाँ तक कि वो ये भी कह रहे होते हैं कि इस कंपटीशन में हम लोग साफ साफ देख पा रहे हैं कि टियान्यू ही जीतने वाला है, जिसे सुनकर क्विंचन के साथ आए हुए दोनों मास्टर को ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। और उनमें से एक मास्टर तो ये भी कह रहा होता है कि अभी तक कंपटीशन यहाँ पे ख़त्म नहीं हुआ है, तो आप लोग को इतनी जल्दी रिजल्ट को नहीं अनाउंस करना चाहिए। जिसे सुनकर जो बगल में एक मास्टर होता है वो कह रहा होता है कि अगर ऐसी ही बात है तो चलो देखते हैं कि आखिर क्या होता है। और तभी हम लोग बेटियान को देख पा रहे होते हैं जो कि इस वक्त अपनी लास्ट के दो फ्लेम्स को रिफाइन कर रहा होता है, जिसके अंदर से इतनी ज़्यादा पावर रिलीज़ हो रही होती है कि आसपास के जितने भी डिसाइपल्स होते हैं उन सभी को अपने फ्लेम्स को रिफाइन करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही होती है। यहाँ तक कि उन लोग का ध्यान भी उससे भटकने लगता है, लेकिन काफ़ी मुश्किल से वो लोग अपनी फ्लेम्स को कंट्रोल कर पा रहे होते हैं। और दूसरी तरफ वहाँ पे जितने भी मास्टर बैठे हुए होते हैं वो सभी क्विंचन की बेइज्जती करना शुरू कर देते हैं और वो कहते हैं कि क्या क्विंचन को रिफाइनिंग आती भी है, क्योंकि वो स्टार्टिंग से बस अपने फ्लेम्स को देखे ही जा रहा है, जिसे सुनकर उन एल्डर्स को फिर से अच्छा नहीं लग रहा होता है। लेकिन तभी क्विंचन अपनी पावर का यूज़ करना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से क्विंचन के पैर के पास में बहुत ज़्यादा पावरफुल फॉर्मेशन बन जाता है और उसके पास में जितने भी फ्लेम्स होती हैं वो सभी के सभी क्विंचन के आसपास काफ़ी स्पीड से घूमने लगती हैं, जिसे देखकर वहाँ पे जितने भी एल्डर बैठे हुए होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गए होते हैं और उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि आखिर यहाँ पे हो क्या रहा है, क्योंकि इस वक्त क्विंचन ने अपने फ्लेम्स को रिफाइन नहीं किया होता है, लेकिन फिर भी वो सभी फ्लेम्स क्विंचन के आसपास काफ़ी ज़्यादा स्पीड से घूम रही होती हैं, जिसे देखते के साथ तो यहाँ पे सुप्रीम एल्डर होते हैं वो सभी एल्डर्स को बताते हैं कि क्विंचन ने किसी भी तरीके के फ्लेम को अभी तक रिफाइन नहीं किया है, बल्कि उसने अपनी मेंटल स्ट्रेंथ को अपने फ्लेम्स के साथ शेयर किया है, जिसकी वजह से उसकी फ्लेम्स काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गई है। और तभी क्विंचन अपनी पावर का यूज़ करते हुए उस फ्लेम को ऊपर भेज देता है और वो सभी फ्लेम छोटे छोटे डॉल्स में बदलते हुए एक दूसरे के साथ फाइट करने लगती हैं, जिसे देखकर वो एल्डर फिर से काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और ये कह रहा होता है कि आखिर ये किस तरह की रिफाइनिंग कर रहा है, क्योंकि मैंने तो अपनी ज़िंदगी में इस तरीके की रिफाइनिंग नहीं देखी है। और तभी हम लोग वापस से उस क्विंचन के फ्लेम्स को देख पा रहे होते हैं, जिसके बीच में काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त बैटल हो रही होती है और वो अपने ओपोनेंट को अपनी पावर की मदद से डिस्ट्रॉय करते हुए उसे अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। और ऐसे ही बाकी जितने भी फ्लेम्स होती हैं ऐसा ही कर रही होती हैं और लास्ट में बस ब्लैक फ्लेम और रेड फ्लेम बच जाती हैं, जो कि अपने साथ में काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त बैटल कर रही होती हैं, जिसके अंदर से काफ़ी ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ हो रही होती है, जिसकी वजह से बेटियान्यू अपना ध्यान खोने वाला होता है। लेकिन वो फिर से काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद अपनी फ्लेम को फिर से स्टेबलाइज कर लेता है। लेकिन तभी जो बेटियान्यू के बगल वाला डिसाइपल होता है वो अपनी फ्लेम के ऊपर से कंट्रोल खो देता है, जिसकी वजह से उसके फ्लेम वहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाती है। और तभी क्विंचन की वो रेड फ्लेम ब्लैक फ्लेम को डिस्ट्रॉय करते हुए उसे एब्जॉर्ब कर लेती है और वो क्विंचन के पास वापस भी आ जाती है। और तभी वहाँ पे जितने भी मास्टर होते हैं वो अनाउंस कर देते हैं कि ये राउंड यहाँ पे ख़त्म हो चुका है और जितने भी डिसाइपल्स ने तीन या तीन से ज़्यादा फ्लेम्स को रिफाइन किया है वो सभी लोग लाइन में लग जाओ। और तभी वहाँ पे एक आदमी भी आ जाता है जो कि वहाँ पे आते के साथ अपने पास एक आर्टिफैक्ट निकाल लेता है और कहता है कि ये आर्टिफैक्ट में तुम सभी लोग को अपनी फ्लेम की पावर को टेस्ट करना है, जिसकी पावर सबसे ज़्यादा होगी वो इस राउंड में जीत जाएगा। जिसे सुनते के साथ बेटियान माउंटेन से लियो नाम का एक डिसाइपल वहाँ पे अपनी फ्लेम को चेक करने की कोशिश करता है, जिसकी पावर 653 आ जाती है, जिसे देखकर आसपास के डिसाइपल्स बात करने लगते हैं कि ये तो बेटियान माउंटेन का चौथा सबसे ज़्यादा पावरफुल डिसाइपल है ना, और इसका स्कोर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो लगता है इस बार बेटियान माउंटेन से काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे जीनियस आए हैं। और तभी लियो को देखते के साथ वहाँ पे जितने भी डिसाइपल्स होते हैं वो भी अपनी फ्लेम की पावर को चेक करने आ जाते हैं, जिसकी पावर 680, 789, 782, 796 और 853 होती है, जिसे देख के वहाँ पे जितने भी मास्टर होते हैं वो ये कह रहे होते हैं कि लगता है इस बार काफ़ी ज़्यादा जीनियस स्टूडेंट आए हैं, क्योंकि सभी लोग के स्कोर काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। और तभी बेटियान्यू की बारी भी आ जाती है, जो कि वहाँ पे आते के साथ अपनी फ्लेम को उस आर्टिफैक्ट के अंदर डाल देता है, जिसकी वजह से वो आर्टिफैक्ट काफ़ी ज़्यादा पावरफुल पावर रिलीज़ करने लगता है और उसकी पावर 931 बताता है, जिसे सुनते के साथ वहाँ पे जितने भी डिसाइपल्स और वो जो आदमी जो चेक कर रहा होता है वो काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाता है। और ऐसा दिखाते के साथ हम लोग का ये पार्ट यहीं ख़त्म हो जाता है। तो गाइस इसका नेक्स्ट पार्ट काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो गाइस उस पार्ट को देखने के लिए आप लोग इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो ताकि इसका नेक्स्ट पार्ट सबसे पहले आप लोग देख पाओ। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।